और आप सुरज निकलने से पहले अंधेरे में घंडा नहीं ला रहेंगे। जैसे हमारे अब्दूल कलाम का जब नीधन हुआ था हमारा जंडा ज्संसद में गया था ब्रिटेन में जब वह और लग गए Botti 22 जुलाई 1947 को भारत के तिरंगा को क्या कर दिया गया, अब रूबल दे दिया गया, भारतिय तिरंगा को हमारी संविधान सबाने का सबसे पहले ही दे दिया गया हम पर, कम मिल गया भाया, 22 जुलाई 1947 को, हमारे तिरंगा को क्या मिल गया भाया, अनुमती मिल गई थी, इस दि कि लंबाई और चड़ाई में जो रेशियो रहता है कितना होता है आपको पता ही होगा थ्री इस्टू टू लंबाई और चड़ाई में रेशियो किता होता है थ्री इस्टू टू इसके बीच में असोक चक्र है एक निवी बुलू का कलर का क्या है चक्र है जिसमें कितनी तील मैं से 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 लिए 24 गंटे हैं लिए 24 गंटे करें ईफटर्कन दिन से लिए 247 ही हरा रंग हरियाली को, केसरिया बलीदान का, सफेद रंग सांती के लिए हम कभी किसी देश पे लड़ाई वगरा नहीं करते हैं, हाँ हमको अगर कोई मारेगा तो हम पूचेंगे, ये बात तो कन्फर्म है, केसरिया रंग किसे दरसाता है, बलीदान का दरसाता है, कुछ लोग कहते हैं केसरिया नहीं होगा कुछ लोग कहेंगे हरा नहीं होगा रहे हमारा देस का तिरंगा सबसे बेटर है हरा क्या हर्याली कोई मिटा सकता है केसरिया क्या आस्मान और सूरज के रंग को कोई बदला जा सकता है नहीं तो देखे हमारा जो है बलिदान का केसरिया किस चीच के लिए बलिदान के लिए हरा रंग किसके लिए हर्याली के लिए हमारे देश हरा बरा है भाई मेरे देश की धर्ती इसमें गलती कैसे कर देता है लड़का सब हम बच्पन में छोटे थे तिरंगा बनाना था तो हमने गलती से क्या किया के सरिया को नीचे कलर कर दिया ग्रीन क इस फूर निकलने से पहले अंधेरे में जंडा नहीं ला राएंगे सूरज निकलने से पहले अंधेरे में जंडा नहीं ला राएंगे यानि जब भी जंडा ला राना है तो जब सूरज निकल जाए सुर्योदय की रोस्नी में सुरी की रोस्नी में हमारी जंडा का तोलन होना चाहिए फ्लैग हॉस्टिंग एकदम और जब सूरज ढलने लगे तो हमारी जंडा का अपमान न हो अंधेरे में हमारी जंडा को कोई देख न सके हमारे वीरों के वलिदान को हमारी मिठी के हर्याली को जब कोई देख न सके तो हम लोग को जंडा क्या कर लिया जैता है सुरियास्त के उतार लेना चाहिए, जंडा में नियम है कि जब भी कोई व्यक्ति जंडा में लेके आगे चलेगा, अंदोलन वगरा में, तो दाहिनी हाथ उसका उपर रहना चाहिए और बाया हाथ उसका नीचे रहना चाहिए, इस तरह से वो फ्लैग मार्च को लेकर चलेगा, यहां पर जं सैनिक हैं, अगर हमारे देश के सैनिक हैं, तो सैनिक को प्रेड वगरा लंवी दूर तक नहीं रहना, अब मान के चलेगा, किसी को आंदोलन करके लेके जाना है जंडा, तो उसे क्या करना है, अपनी गाड़ी पर जंडा सबसे उचा रहना चाहिए, अगर आप किसी धार्मी जंडे को इस जंडे के साथ लगाना चाहते हैं, या भारत में रहकर किसी अन देश का जंडा लगाना चाहते हैं, तो कोई भी जंडा भारत के जंडा से उपर नहीं हो सकता है, जैसे मान के चले किसी को अपना केसरिया जंडा लगाना है, किसी को हरा, किसी को लाल, किसी को ग आपका नियम अपने देश में लगता है अब एक चीज और ध्यान दीजेगा रूस के राष्टपती ब्लादीमीर पुतीन भारत में आए ब्लादीमीर पुतीन जब भारत आते हैं तो उनके सामने उनका जंडा नीचे रखेंगे हमारा जंडा उपर हो जाएगा तो उनको भी लगे तो भारत का जंडा उस जंडे के दाहीने साइड रहना चीज चाहिए कि dus कहाँ रहना चाहिए रूस करो और अगर उसमें तीरंगा लेकर जाना है, और अगर दाहिनी हाथ से उठा के थक गया है, वीचारा कितना दूर ले जाएगा? शायनिक तो है नहीं, आम अदमी शायनिक टूर नहीं रहता है, तो उसे अपने दाहिने कंधे पर जंडे को रखे लेकर चलना है, और याद रखना चाहिए कि जो व्यक्ति दहीने कंदे पे जंडा को रखा है वो आंदोलन में सबसे आगे रहना चाहिए और जंडा कभी भी जमीन से टच नहीं होना चाहिए इससे हमारे जंडे की क्या हो जाएगी बेस्ती होगी जंडा ऐसे तो उसे दहीना हाथ रखके जंडा को हमेसा उपर लेके रखना है लेकिन जब कभी भी ठक जाएगा तुसे कहां रखना है अपने दाहिने कंदे पे लेकर और अंदोलन मार्च में वह सबसे आगे रहना चाहिए यह इस नहीं तो इस तरह से बहुत ज्यादे जंडे का अपमान एकदम सरासर गलत है अरे जो देश का जो देश प सुसाइट करके मर जाना चाहिए क्योंकि एक जानवर को भी अपने खूंटा से बहुत प्रेम होता है जहां उसे बांधा जाता है उसे वह बहुत प्रेम करता है वहां उसे गंदा नहीं करता है और कैसे लोग हमारे देश को लोग उल्टा सिधा बोल देते हम अपने जंडे गभी को आप जाणबुच कर गिया और कम से कम उसे उठा लीजे हो जो अपने देश का सम्मान नहीं कर सकता उसे नरक में भी जगर नहीं देना चीज़ उसको नरक से एक अलग नरक बनाना चीज़गो उसको औरक बनाये उसको फ़राष्ट चीज हमेशा आगी राना चाहिए लेकिन कभी-कभी हमारे देश-पे बहुत बुरा संकट आ जाता है जब कभी विदेश पर बुरा-चंकट आता है तो जंडा को उल्टा लाहरा दिया जाता है भई हमारे देश-जंडा सबसे अच्छा रहा र अंतराष्टिय सम्मेलन में हमारा तिरंगा सबसे पहले किस ने ला रहा है मैडम भीखाजी कामा एक सेलूट उस बीर महिला के लिए भारतिय स्वतनता की जननी का आ जाता है मैडम भीखाजी कामा को तिरंगा जंडा ला रहा दिया तो 1907 में जब हम गुलाम थे तब लोगों कुर्सी पर जब जंडा रहता है तो दो जंडे ऐसे रह जाए तो कोई दिक्कत नहीं है तो दो जंडे अगर तीर्चा हो जाए तो कोई प्रॉब्लम नहीं है जैसे यह देखिया है अभी कोई दिक्कत नहीं है अभी कोई दिक्कत नहीं है अभी कोई दिक्कत नहीं है लेकि जाएगा कि देश का बहुत बड़ा च्छती हुगा है तो राष्टी ये सोक अगर होता है दुख दर्साए जाता है कि ऐसा दुख जो पूरे देश को लगा है तो उसमें राष्टी जंडा जुकना चाहिए जैसे हमारे एपी जे अब्दुलकलाम का जब निधन हुआ था हमा बड़ा देश भक्त या बहुत बड़े व्यक्ति की जब निधन हो जाती है राष्टी सोक मनाने के लिए ये दिखाने के लिए कि हमारा पूरा देश आज सोक में डूबा हुआ है हम अपने जंडे को क्या करते हैं जुका देते हैं अब एक होता है उल्टा जंडा उल्टा उल्टा जंडा का सेंस क्या होता है कि केसरिया कहां हो जाएगा नीचे केसरिया क्या हो जाएगा नीचे ऋल्टा जंडा का मतलब होता है कि हमारे राष्टी सोक मतलब कोई büykaट परिस्थिति आ गया हो भयानक've all बपाँप आगया हो भयान अग कोरोना क believers के बाहर हो गया है। तरह इमाम तरह इमाम हो गया है वह बहुत बड़ा जल्स इलाब आ यथ बहुत भूकम टाइब का कुछ या सुनामी टाइब का कुछ आ रास्टि यह संकट आ गया है तो अब हम अपने जंडे को क्या करते हैं उल्टा कर देते हैं अपने जंडे को क्या करते हैं उल्टा कर देते हैं भगवान ना करे कभी हमारे देश पर ऐसा संकट आए हमारी भारत मा का जंडा हमेशा लहराता रहा है सांस एक दम यहां पर रास्टी यह सो क्वान इस्पेशल ध्यान दिजेगा हमान देश का जंडा सीधा ही रहें